तो इस वीडियो में चर्चा करेंगे लूसीफर के second season, third season, fourth season के बारे में। इससे पहले मैं इसका फर्स्ट सीजन देख चुका हूं और वो इतना कुछ खास पसंद आया नहीं था, फिर भी मैंने पता नहीं क्यों इसके तीन सीजन और देख लिए। शायद इसलिए क्योंकि मुझे डेविल का जो लव लाइफ है वो देखनी थी। भले ही खुद की लव लाइफ के लगे पड़े हों, फिर फिर भी किसी की दूसरी लव लाइफ देखने में ज्यादा मजा आ रहा है। खैर थोड़ा बहुत इंट्रो की बात कर लेते हैं लूसीफर के बारे में। भाई साहब एक डेविल है, वो अपने हेल में रह रह के बोर हो चुका है, अपना काम कर करके पक चुका है, तो उसे लगा मुझे छुट्टियां मनानी चाहिए या थोड़े टाइम के लिए मुझे बाहर निकलना चाहिए। तो अपने हेल को छोड़ के वो धरती पे आता है इंसानी रूप लेकर। अब यहां पर ये एक Detective से मिलता है और इसको इससे कुछ अट्रैक्शन होता है। अब दोनों के बीच में क्या होता है ये सारी चीजें जो है वो season one, season two, season third, season four, इन सब चीजों में देखने को मिलने वाला है। देखो सीजन वन की बात करूं तो उसके अंदर जैसे केस रखे गए थे, सच में मतलब कि Detective है ऑब्वियसली वो केस तो दिखाएंगे ना। अब ये जो केस दिखाए गए थे, भले ही सीजन फोर तक की बात कर लो यार, ऐसी फीलिंग आ रही थी जैसे मैं सीआईडी देख रहा हूं। मतलब कि हर एक एपिसोड के अंदर एक नया केस आ रहा है और उस नए केस को हर उसी एपिसोड के अंदर सोल्व भी कर दिया जा रहा है। वो थोड़ा बहुत मुझे अजीब सा, मतलब मैं ये नहीं कहूंगा कि उसमें कहाँ लॉजिक था ये यार, वो हर टाइम नए नए केस देखना, उससे कहानी से मैं कहीं रिलेट नहीं कर पा रहा था। तो हर एपिसोड के लास्ट में थोड़ा बहुत हमें लूसीफर के बारे में बता दिया जाता है, या फिर कहें कि कुछ कुछ एपिसोड ऐसे थे इन फोर्थ सीजन तक कि जहां पर एक डेडिकेटेड वीडियो मतलब कि जो एपिसोड है वो लूसीफर के बारे में बता रहा है। लेकिन ज्यादातर एपिसोड आप देखोगे मुझे ऐसा फील हुआ कि यार ये जो एपिसोड है वो एक तरीके से फिलर है, आप कहीं ना कहीं इन एपिसोड को खत्म कर सकते थे यार। सपोज मतलब कि मुझे थर्ड सीजन खत्म होने तक ये वेट करना पड़ा, मतलब कि ये जानने के लिए इंतजार करना पड़ा कि भैया जो Detective है, जो क्लोई है, वो लूसीफर का सच कब जाने की, बावजूद इसके कि सारे लगभग उसके आसपास के दोस्त हैं, मतलब कि एक तो जो डॉक्टर है उसके लिंडा, उसको सच पता होता है वो फर्द नहीं बता देते, लेकिन पता नहीं क्या सोचकर ये थर्ड सीजन के पच्चीस एपिसोड खत्म होते हैं। थर्ड सीजन के थर्ड सीजन में पच्चीस एपिसोड हैं, सेकंड सीजन अलग रह गया, फर्स्ट सीजन अलग रह गया। इतने सारे एपिसोड देखने के बाद थर्ड सीजन के लास्ट में पता चलता है कि भैया लूसीफर जो है वो एक डेविल है, ये क्लोई को पता चलता है। और फोर्थ सीजन के एंडिंग में ये पता चलता है कि भैया जो क्लोई है वो उससे प्यार करती है। खैर मैं कोई स्पॉइलर नहीं दे रहा हूं, ये तो देखो यार डेविल की लव लाइफ है, ऑब्वियसली वो तो आपको ही पता है कि दोनों के बीच में कुछ ना कुछ तो चलने ही वाला है। खैर इन चारों सीजन को जो मैंने देखा, इसके अंदर जो मुझे पसंद नहीं आया सच में, जिससे मेरा दिमाग काफी ज्यादा खराब हुआ, वो तो एक ये हर टाइम सिर्फ शराब शराब शराब। अरे इतनी शराब क्यों पीते हो यार, उसको देख देख के उल्टी जैसी फीलिंग आ रही है। फिर उसके बाद इसके अंदर जो सेक्स का जैसे यूज किया गया बार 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 हर टाइम, भाई यार वो सच में इरिटेशन पैदा कर देता है यार। मतलब दिखाया नहीं गया इसके अंदर कोई न्यूड सीन नहीं है। Nude scene fourth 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 season में है शायद, वो फोर्थ सीजन में मैंने जहां तक मुझे याद आ रहा है उसके अंदर हाफ न्यूड का है, लेकिन लड़की का नहीं है, लड़के का दिखाया गया है। और फिर अगर इसके बाद बात करें तो इसमें आता है वीएफएक्स।
यार फर्स्ट सीजन से फोर्थ सीजन में आ गया, मुझे कहीं पर भी ढंग के वीएफएक्स देखने को नहीं मिले, मुझे कोई ढंग की फाइट देखने को नहीं मिली। खैर कई कहेंगे कि यार ये फाइटिंग पे नहीं है, लेकिन वीएफएक्स का सही ढंग से यूज करो। जितना भी इसके अंदर दिखाया गया है वो फेक जैसी और एक चीप जैसी वो फीलिंग देते हैं। यार अमेज़न के ऊपर आकर आप द बॉयज करके सीरीज देखते हो यार, उसके वीएफएक्स देखो, और यहां पर जो लूसीफर एक सीरीज जिसके लगभग सात सीजन आ चुके हैं, छह सीजन, सात, शायद सात सीजन आ चुके हैं, उसके ऊपर वीएफएक्स के ऊपर खर्चा नहीं किया गया यार, ये हजम होने वाली बात नहीं है। अमेज़न से कुछ सीखना चाहिए। लेकिन बावजूद इतनी कमियों के फिर भी आप इस सीरीज से कनेक्ट रहोगे। मैं सच में मैं कब से इस सीरीज को कंप्लीट करने के लिए लगा हुआ हूं, बार बार हर एपिसोड, मतलब बार बार नहीं, लगातार ये एपिसोड देखता जा रहा हूं। और इतने सारे एपिसोड देखने के बाद मैं अपने आप से ये सोच रहा हूं यार जो लोग रिव्यू करते हैं वो कैसे एक साथ एक दिन में पूरी की पूरी सीरीज देख जाते हैं और फिर कैसे दूसरी सीरीज के ऊपर शिफ्ट हो जाते हैं, फिर उसका रिव्यू करके अपलोड कर देते हैं। हाँ, ये समझ से बाहर वाली बात है यार, मुझसे तो नहीं हो रहा है। मतलब एक टाइम में एक ही सीरीज देखी जाती है और उसको भी कंप्लीट करने में टाइम लग जाता है। भैया दिमाग है, मशीन तो है नहीं कि एकदम से सारा कुछ फीड कर ले, टाइम लगता है ना, इमोशंस भी होते हैं, फिर उसके ऊपर रिएक्ट भी करना होता है, अपनी बात भी रखनी होती है। इतनी पता नहीं वो अलग ही दुनिया से आए हैं लगता है। फिर इस सीरीज के अंदर देखो दो करेक्टर हैं जो मुझे बिल्कुल भी इरिटेटिंग लगते हैं। आ, सबसे ज्यादा इरिटेटिंग मुझे वो डॉक्टर का एक करेक्टर है लिंडा, लिंडा करके, वो यार वो सच में यार वो चाहती क्या है उसे खुद नहीं पता, और वो डॉक्टर है, साइकेट्रिक है, वो लोगों को शांत करती है, लोगों को बताती है उन्हें क्या चाहिए, लेकिन उसे खुद नहीं पता उसे क्या चाहिए। ये कौन सा लॉजिक हुआ भाई साहब। फिर इसके बाद आते हैं मेज। यार ये है क्या, मतलब इसको लड़का भी पसंद है, इसको लड़की भी पसंद है, या फिर ये बायसेक्सुअल है, मतलब हर कोई चलेगा इसको। तो ये वाला थोड़ा सा कंफ्यूजन थी रही, मतलब कि यार इसको चाहिए क्या, एक तो इसको भी दूर करो यार इसकी कंफ्यूजन। ये दोनों ही करेक्टर मुझे काफी ज्यादा इरिटेटिंग लगे। हाँ कहीं ना कहीं मुझे जो मेज का करेक्टर वो थोड़ा बहुत पसंद आए आता है, लेकिन लिंडा जो एक डॉक्टर का करेक्टर है यार वो सच में बहुत ज्यादा इरिटेटिंग है। उसका मतलब वो क्या बोल रही है, फिर उसे क्या डायलॉग दिए गए हैं, वो out of out of the box कह सकते हैं, मतलब कि अलग ही दुनिया के उसने विचार प्रकट कर रखे हैं वहां पर। लेकिन सबसे बढ़िया जो करेक्टर आपको लगेगा ऑब्वियसली लूसीफर लगेगा, क्योंकि मेन फोकस लूसीफर के ऊपर ही रखा गया है। उसकी जो कहानी इसके अंदर दिखाई गई है, कैसे अपने पिता से वो, यानी अपने पिता उस जो गॉड है वो उससे डरता है, मतलब डरता नहीं, उससे जैसे नफरत करता है। फिर आपस में जो उसके भाई आते हैं, उसकी माँ आती है, उसकी बहन आती है, सारा ही परिवार धरती पे आ जाता है, और फिर कैसे ये उनके साथ बातचीत करता है, अपनी बिहेवियर को कैसे समझता है। खैर ये वाला जो पोर्शन है वो आपको काफी ज्यादा पसंद आएगा। एक जो मुझे बहुत बढ़िया कॉन्सेप्ट लगा लूसीफर और जो दुनिया की सबसे पहली लड़की होती है ईव, इन दोनों के बीच का जो रिलेशन दिखाया गया है, फिर ईव कैसे इसको मैनिपुलेट करती है, कैसे इसको व्यवहार में, इसका बिहेवियर में चेंज आता है लूसीफर के, तो ये देखने में काफी इंटरेस्टिंग आता है। वहीं आप जो Detective जो क्लोई है उसका पर्सपेक्टिव जानते हैं, वो क्या सोचती है, कैसे लूसीफर उसके साथ रहता है, कैसे बर्ताव करता है, वो एक अलग ही लूसीफर आपको मिलता है। तो ये बिहेवियर वाइज जो चेंज है वो आपको बहुत ज्यादा पसंद आएगा और आपको इंटरेस्ट रहेगा यार ये दोनों के बीच की कहानी कैसे बढ़ेगी, और जो लूसीफर का असली फेस है जब सामने आता है तो कैसे रिएक्शन सामने आते हैं क्लोई के, वो भी आप जानने के लिए काफी ज्यादा उत्सुक रहोगे। मैं बहुत ज्यादा रहा इसलिए इसके लगातार मतलब देखें, लेकिन भले ही मैं इतना इरिटेट हुआ, मुझे कुछ चीजें पसंद नहीं आई, इतने सारे फीलर्स इसके अंदर मुझे लगे जो भी नहीं होने चाहिए थे, बावजूद इसके इस मतलब कि फोर्थ सीजन देख चुका हूं, इसका फिफ्थ सीजन मैं जल्दी से जल्दी देखना चाहता हूं क्योंकि मुझे बहुत ज्यादा इंटरेस्ट आया है। क्या आप लोगों को ये सीरीज कैसी लगी? अगर आप लोगों ने देखी है तो कमेंट कर देना, अगर नहीं देखी है तो देखो यार आप इसको अकेले ही देखना, मैं बिल्कुल भी प्रेफर नहीं करूंगा कि आप फैमिली के साथ देखें, और एक साथ तो देखने की कोशिश भी मत करना, सच में ये दिमाग खराब कर देगा। और मेरा हो चुका है अभी तक, मैं देखना चाहता हूं फिफ्थ सीजन, लेकिन अभी मैं थोड़ा सा रेस्ट करूंगा, रेस्ट करने के बाद दिमाग ठीक होगा तब जाके फिफ्थ सीजन देखेंगे। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं। तो बस thank you for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।